हाय फ्रेंड, हम बात कर रहे हैं आज स्टील्स और उसके कुछ टाइप्स हैं और स्टील कैसे क्रिएट होता है और उसका अलग अलग टाइप्स क्या होते हैं और उनके इस्तेमाल क्या होते हैं, हम आपको इसके पूरे डिटेल्स में यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा। सबसे पहले बिगिनिंग करते हैं हम स्टील क्या होता है। This is a pure iron, carbon contents is more due to expensive, carbon is harder and together carbon contents is from 0.15 to 1.5. Beside there are other impurities like sulfur, phosphorus etc. भी मिले होते हैं। Are there which cannot be separated, जो सेपरेट नहीं किया जाता। This is hardness and temper by heating process की जाता है। It to do definite temperature पे इसको हीट किया, टेम्परेचर पे इसको कूलिंग भी किया जाता है इन ऑयल या वाटर में। और कुछ टाइप्स है इसमें, following methods are adopted for making different types of steel. हमें अलग अलग जो स्टील के टाइप्स अभी पढ़ने वाले हैं उसके कुछ अलग अलग प्रोसेस के लिए टाइप्स बनाने के लिए कुछ प्रोसेस की जरूरत पड़ेगी। तो प्रोसेस कौन कौन सी रहेंगे, इसमें कुछ मेथड्स हैं। तो उसमें है cementation process है, एक है हाई फ्रीक्वेंसी प्रोसेस है, ओपन हर्थ प्रोसेस है, इलेक्ट्रोथर्मल प्रोसेस, Bassemer process और Crucible process. ये ऐसे कुछ मेथड्स है जिससे हम अलग अलग टाइप्स के हम स्टील के टाइप्स हम क्रिएट करने वाले हैं। तो लेट्स स्टार्ट, सबसे पहले बात करेंगे हम इसमें कि टाइप्स ऑफ स्टील कौन से थे। मेनली टाइप्स ऑफ स्टील जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग इंट्रोड्यूस में बताया था, उसमें मेन दो टाइप्स है इसमें, एक Plain steel है और सेकंड है अलाई। तो ये क्या होता है, Plain steel क्या होता है, in this carbon and iron are mix. इसमें क्या होता है, कार्बन और आयरन की मात्रा मिक्स होती है। According to the percentage of carbon plain steel are classify. और उसमें क्या होता है, जो कार्बन के प्रमाण के हिसाब से उसको क्लासीफाई किया जाता है। तो क्लासीफाई कैसे हो जाता है, इसमें इसके तीन टाइप्स क्लासीफाई किया है, एक Low carbon steel, एक second medium carbon steel and high carbon steel. Depend upon carbon of percentage के ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसमें से हम सबसे पहले बात करेंगे इसमें low carbon steel. Low carbon steel क्या होता है, it is also called mild steel. Low carbon steel को हम माइल्ड स्टील भी कहते हैं। In this the percentage of carbon is from 0.15 to 0.25%. It can be put in different shape. Okay, इसमें अलग अलग शेप में बनाया जाता है। Through forging and rolling, nuts, bolt and rivet sheets, wires, iron, T T iron and angle iron etcetera made out. जो Low carbon steel होता है ना, इसमें क्या होता है, पॉइंट पंद्रह से पॉइंट पच्चीस तक इसमें कार्बन की मात्रा होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, माइल्ड स्टील बोलते हैं। और इसकी कुछ कहाँ का एक इस्तेमाल हो सकता है यहाँ पे स्टील का, इसमें हो गया, हो सकता है नट्स वो में, बोल्ट्स में, रिवेट में, शीट में भी हो सकता है। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपका यहाँ पे मैं इमेज करके दिखा रहा हूँ आपको। नेक्स्ट बात करेंगे हम इसमें Medium carbon steel क्या होता है? The carbon content is point point twenty five से पॉइंट फाइव तक यहाँ पे कार्बन की मात्रा है। Due to excess of carbon, ये ज़्यादा का थोड़ा कार्बन उससे क्या हो जाता है इसमें हार्डर एंड टफर, टफ हो जाता है then mild steel. Mild steel से थोड़ा क्या हो जाता है, ये हार्डर और टफ रहेगा। This is use for making high tensile tube, wires, agriculture implement, connecting rod या कैम शाफ्ट भी हो गया, स्पैनर हो गया, पुली के लिए इनका इस्तेमाल होने वाला है। तो देखिए इसमें जो medium carbon steel में क्या स्टील में क्या हो रहा है, इसमें कार्बन की मात्रा कितनी है, पॉइंट पच्चीस से पॉइंट पचास के बीच में है। तो इसमें कार्बन मात्रा बढ़ने से क्या हो जाएंगे, ये हार्ड और टफर हो जाएगा। और इसमें इसका इस्तेमाल कनेक्टिंग रॉड के लिए भी हो सकता है, कैम शाफ्ट के लिए, स्पैनर के लिए, पुली के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है हमारा medium carbon steel. अब बात करेंगे हम इसमें high carbon steel. It is it has carbon content, इसमें कार्बन कंटेंट देखिए पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव तक कार्बन है और वे वेरी हार्ड होता है एंड वियर लिस्ट होता है। और इसमें जो, जो वियर जो परसेंटेज है वो बहुत कम होता है, नथिंग ये होता है। This can be neither be cast not roll, ये कास्ट भी नहीं कर सकते हो ना इसको रोल कर सकते हैं। This is is very hard and tough, is acquire permanent magnet property भी इसमें होता है। This is use for making point tools के लिए इस्तेमाल करता है प्रॉपरली, स्प्रिंग के लिए हो जा सकता है इसका, पंप्स, फाइल जो हो गए, फाइल्स बनाने के लिए, कटलरीज बनाने के लिए, कोल्ड चीजल के लिए, प्रेस डाई बनाने के लिए ये हार्ब high carbon steel का इस्तेमाल होता है। इनमें कार्बन की मात्रा होती है पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव के बीच में होता है और इसका ये वेरी हार्ड होता है और इसका टीयर निग्लिजिबल होता है। अब ऐसी बात करेंगे हम इसमें Alloy steel. Alloy steel actually होता क्या है, तो Alloy steel यानी when the steel is mix, अभी स्टील में मिक्स क्या हो रहा है विथ अदर मेटल। अभी क्या हो रहा है, कार्बन की मात्रा हो रही थी, लेकिन अभी यहाँ पे अदर मेटल है जैसे विलोनियम हो गया, मैग्नीशियम, टंगस्टन, जो, जो अदर मेटल्स है इसमें हम इन्वॉल्व करेंगे। It is called an alloy. ये इसलिए क्या होता है, अदर मेटल्स इन्वॉल्व हो गए इसलिए इसका बोलते हैं Alloy steel बोलते हैं। Alloy steel properties is integrate, और उसके ऊपर प्रॉपर्टीज उसके ऊपर डिपेंड करेंगी। तो इसके में मेनली क्या होता है, इसके दो टाइप्स में डिवाइड किया गया Alloy steel को। एक होता है number A Low alloy steel बोलते हैं और नंबर बी है उसमें कैपिटल में हाई Alloy steel. ओके, तो हम समझते हैं कि Alloy steel में दो टाइप्स होते हैं, एक लो अलॉय और एक हाई अलॉय। तो हम बात करेंगे सबसे पहले लो Alloy steel क्या होती है। तो beside carbon other metals is lesser quantity. इसमें देखिए अभी कार्बन की मात्रा जो मेटल्स है वो लेस क्वांटिटी होती है। It's a tensile strength is more, और इस, इस क्या हो जाती है इसकी वजह से उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ये क्या होती है बढ़ जाती है। The welding can work on it, और इसकी वजह से वेल्डिंग का हम इस पर आराम से कर सकते हैं। This is can be harder होता है एंड टेम्पर होकर भी कर सकते हैं। It is use manufacturing में वेरियस पार्ट्स, अलग अलग पार्ट्स बना सकते हैं हम, काय के लिए, एरोप्लेन्स के लिए, कैमशाफ्ट के लिए हम इसके अलग अलग इसके पार्ट्स बना सकते हैं। उसके लिए जो पार्ट्स बनाने के लिए एरोप्लेन के, कैमशाफ्ट के पार्ट्स बनाने के लिए हमें ये लो का Alloy steel का इस्तेमाल करते हैं।
अब बात करेंगे हम इनमें हाई Alloy स्टील क्या होती है। तो ये क्या होता है high alloy steel, beside carbon is higher होता है, percentage of the metal higher than low steel alloy. जो लो स्टील अलॉय था जैसे नाम में बता है वैसे ही इससे में इसमें ज़्यादा क्वांटिटी मात्रा में होती है। This is classify in the following types, उसको कुछ टाइप्स है, इसको क्लासीफाई किया, किया है हाई Alloy स्टील को। वो टाइप्स कौन से इसमें से, जैसे ए टू जी तक कुछ टाइप्स मैंने यहाँ पे नोट किया है। वो है High speed steel में इसको डिवाइड किया है, Nickel steel हो गया है, Vanadium steel, Manganese steel, stainless steel, Silicon steel and Cobalt steel, ऐसे इसमें डिवाइड किया गया हाई Alloy स्टील। तो हम इसकी भी बारे बारे में जानकारी ले लेंगे और इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है ये इसके बारे में जानकारी करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें High speed steel क्या होता है। It is also called high tungsten, क्या बोलते हैं इसको, it is also called high tungsten alloy steel बोलते हैं इसको, जो High speed steel को टंगस्टन अलॉय भी कहते हैं। ओके, बिकॉज क्या में क्यों हो रहा है ये, it has more quantity of tungsten, इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में टंगस्टन होने से इसको टंगस्टन अलॉय भी कह सकते हैं। According the quantity of tungsten is classify cutting tools, इसलिए इसको क्लासीफाई करते हैं इसी। It made out it become very hard हो जाता है टंगस्टन की वजह से, but due to high percentage of tungsten it's keep working in high temperature, और ये टंगस्टन के मिलावट होने से ये हाई टेम्परेचर भी इसको काम कर सकता है। It is use for cutting tools के लिए स्पेशली इसका इस्तेमाल होता है, चाहे वो ड्रिल्स हो गए, कटर्स हो गए, रिमर्स हो गए, हैक्सॉ ब्लेड हो गए हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल है, जहाँ भी आप कटिंग टूल का इस्तेमाल देखेंगे वहाँ पे समझ जाना है, यहाँ पे ये High speed steel है या इसको हम टंगस्टन स्टील भी Alloy स्टील कहते हैं, क्योंकि टंगस्टन में मिला होता है इसलिए उसकी हार्डनेस बढ़ जाएगी। अब बात करेंगे हम इनमें Nickel steel, जैसे कि नाम में को लिखा है बी में, in this point three percent carbon होता है and point twenty five to point thirty five का निकेल इन प्रेजेंट होता है उस, उसमें। Okay, due to nickel is tensile strength, जैसे कि पता है कि ये निकेल की वजह से टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ जाएंगे, इलास्टिसिटी लिमिट भी हो जाएंगे एंड हार्डनेस इट उसको इसके इंक्रीजेस में आ जाएंगे। This is use for making rivets के लिए इस्तेमाल हो सकता है, पाइप्स के लिए हो सकता है, एक्सल शॉफ्टिंग बनाने के लिए, पार्ट्स ऑफ बस बनाने के लिए, पार्ट्स ऑफ एरोप्लेन बनाने के लिए भी इनका इस्तेमाल होगा। ध्यान में रखिए, parts of aeroplane, parts of bus हो गया या रिवेट या पाइप जो भी है इसका बनाने के लिए, इनमें Nickel स्टील का इस्तेमाल होता है। अब बात करेंगे हम इनमें हमारा सी ऑप्शन है जो कि है Vanadium स्टील। तो इसमें कंटेंट में क्या करेंगे, पॉइंट वन पॉइंट फाइव इसमें कार्बन मिक्स करेंगे, ट्वेंटी पॉइंट फाइव परसेंट टंगस्टन रहेगा, फोर पॉइंट परसेंट क्रोमियम मिक्स रहेगा और पॉइंट फाइव परसेंट वैनेडियम मिक्स किया गया है यहाँ पे, और पाँच परसेंट में कोबाल्ट का एक मिश्रण बनाया जाएगा। इट इज इलास्टिक लिमिट होगा, टेंसाइल स्ट्रेंथ भी हमारा रहेगा उसमें एंड डक्टिलिटी इज मोर रहेंगी इसमें।
It is mainly use for manufacturing of, ये कहाँ पे इस्तेमाल होगा, ये जो Vanadium steel रहेगा इसको जब हम मैन्यु जो कुछ टूल बने मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उसके लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं Vanadium steel का, इस स्टील का इस्तेमाल होता है मैन्युफैक्चरिंग टूल बनाने के लिए। अब बात करेंगे हमारा सेक्शन डी में जो कि है manganese steel. It is also called special high alloy steel कहते हैं इसको। मैग्नीज स्टील को क्या बोलेंगे हम, स्पेशल हाई Alloy steel कहते हैं। It is contain 1.6 to 1.9% of manganese होता है and 0.4 to 0.5% carbon mix मिले होता है। It is hard and less wear होता है, ये हार्ड हो रहेगा और थोड़ा इसमें जो फ्रिक्शन रहेगा उसमें वे वियर लेस करेगा। It is not affected magnet, इस पर कोई मैग्नेट काम नहीं करेगा। It is use in grinder and rail point के लिए स्पेशली इसका इस्तेमाल होता है। ध्यान में रखिए ग्राइंडर और रेल पॉइंट के लिए जहाँ पे भी आप इसका इस्तेमाल देखोगे तो वो क्या करो मिला बना रहेगा, वो रहेगा मैग्नीज स्टील का बना रहेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनमें स्टेनलेस स्टील। ये सभी को वाकिफ है, स्टेनलेस स्टील आपने नाम सुना है वगैरह ये थी, लेकिन स्टेनलेस स्टील होता है क्या है इसके बारे में जान लेते हैं, उसमें क्या मिलावटी होता है ये भी है। Along with iron it contain, इसमें आयरन में क्या कंटेन हो रहा है, इसमें point two to ninety point six percent carbon and twelve point eighty two percent chromium है रहता है। देखिए ध्यान में रखिए इसमें क्रोमियम मिक्स हो रहा है, एट परसेंट इसमें निकल भी है और टू परसेंट मोलिब्डेनियम है इसमें। It is use for making news scissor utilities होता है सकता है, पार्ट ऑफ एरोप्लेन बनाने के लिए, वायर बनाने के लिए, पाइप्स एंड गियर बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल होते हैं। इसमें कुछ प्रॉपर्टी भी है, इनमें कौन सी प्रॉपर्टी हो जाती है इसमें स्टेनलेस स्टील में करके हम ये पार्ट में इस्तेमाल करते हैं, चाहे यूटिलिटीज हो, चीजर हो गया, पार्ट्स ऑफ एरोप्लेन, वायर के लिए। इसमें प्रॉपर्टी रहती है हाई कोरोजन रेजिस्टेंस, इसमें यानी कोरोजन की क्षमता ज़्यादा रहती है, यानी ये जल्दी पकड़ता नहीं सर, रेजिस्टेंस की क्षमता। हाई क्रायोजेनिक टफनेस होता है इसमें, हाई वर्किंग हार्डनेस रेट होता है, यानी वर्किंग हार्ड बेस कर सकता है ज़्यादा समय तक, और इसमें हॉटनेस की स्ट्रेंथ भी होती है, डक्टिलिटी भी होती है हायर, और हायर इसमें स्ट्रेंथ एंड हार्डनेस भी होता है। ये मोर अट्रैक्टिव अपीयरेंस यानी दिखने के लिए बहुत काफ़ी अट्रैक्टिव होता है और इसका मेंटेनेंस भी काफ़ी कम होता है, इसलिए कहते हैं लोअर मेंटेनेंस। इस हिसाब से स्टेनलेस स्टील को इसको आप इसके प्रॉपर्टी के हिसाब से आप इसका इस्तेमाल करते हैं हम। और नेक्स्ट हमारा कंटेंट है हमारा इसमें Silicon steel. ओके, तो इट कंटेन इसमें क्या होता है, फोर्टी परसेंट ऑफ सिलिकॉन रहेगा। It is use are multifarious according to the percentage of silicon, two point five percent to four percent of silicon content mixture is use for manufacturing of electrical motor, generator, lamination of transformer. जैसे कि इसमें ये पता है कि आपका चौदह परसेंट इसका सिलिकॉन होता है और इसका multifunction according to percentage of silicon के हिसाब से रहेगा। इसमें इसका मेनली फंक्शन क्या रहेगा, इसको इलेक्ट्रिकल मोटर बनाने के लिए हो सकता है इस्तेमाल, जनरेटर या लैमिनेशन आप जो ट्रांसफार्मर का लैमिनेशन बनता है उसके लिए हम Silicon steel का इस्तेमाल करते हैं।
और एट द एंड हमारे पास है अभी ये आखिरी ऑप्शन में है एक Cobalt steel है ला, हाँ ठीक है। तो इसमें हाँ high carbon steel कंटेंट में इसमें क्या होता है, point two thirty five percent का कोबाल्ट मिक्स होता है। देखिए सबसे ज़्यादा परसेंटेज इसमें point five to thirty five percent का कोबाल्ट मिक्स होता है। Toughness and tensile is high हो जाती है उसको, कोबाल्ट बनने से टेंसाइल एंड टेंसिटी इसकी हाई हो रही है। इट हैज मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, और इसकी वजह से कोबाल्ट मिक्स करने इसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी फॉर्म हो रही है। There are use making permanent magnet, इसका इसलिए क्या हो रहा है परमानेंट मैग्नेटिक में फॉर्म करता है और इसका इस्तेमाल होता है। आई होप मैंने आज आपको जो स्टील के टाइप्स होता है, स्टील क्या होती है, उनका अलग-अलग टाइप्स क्यों बनते हैं, ये मैं टोटल इसको डिप्लाई इसको एक टाइप्स को यहाँ पे डिस्क्राइब किया है और विद एग्जांपल के साथ आपको समझने में काफ़ी इजी हो जाएगा। इसके पढ़ने के बाद आपको, आपको ऐसा लगेगा कि नहीं ये जो वीडियो बनाया है ये काफ़ी बेटर हो सकता है आपके लिए। तो आई होप आप जब भी, भी ये वीडियो देखें, पूरा सजेस्ट करें किसी को भी, तो एट तक एंड तक देख लिए, उसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है पूरा उसका सॉल्व हो जाएगा। And at the thank you, thank you very much, thanks for watching.